संसद के मानसून सत्र में विपक्ष मोदी सरकार पर भारी पड़ता नजर आया। सरकार की संसद में मनमानी पर रोक लगती भी दिखाई दी, क्योंकि 10 साल से संसद में सरकार की तरफ से जो भी बिल पेश किया जाता था उसे वो आसानी से पारित करा लेती थी। विपक्ष की आपत्तियों को पूरी तरह से दरकिनार कर दिया जाता था, लेकिन इस बार हालात बदले हुए हैं। विपक्ष के दबाव में सरकार को कई फैसलों से यू टर्न लेना पड़ा है, जिसमें एक वक्फ संशोधन बिल भी था। सरकार की तरफ से जैसे ही इस बिल के पेश होने की खबर सामने आई, वैसे ही इस पर विवाद शुरू हो गया। एक बार फिर मोदी सरकार पर अल्पसंख्यक विरोधी होने के आरोप तेज होने लगे और आखिरकार ये बिल मझधार में लटक गया। विपक्ष के दबाव में केंद्रीय संसदीय मंत्री किरण रिजिजू ने ये बिल JPC को भेजने की बात कही और अब JPC की बैठक में भी जोरदार हंगामा नजर आ रहा है। सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच इस बिल पर तीखी बहस देखने को मिली। JPC की दो बैठकें हो चुकी हैं, लेकिन JPC अब तक किसी भी नतीजे पर आते नजर नहीं आ रही। तो किन मुद्दों पर नहीं बन पा रही सहमति, किन मुद्दों पर फंसा पेच, क्या कुछ हुआ JPC की इस बैठक में, इसी पर आज हम करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं आराधना। तो बात Waqf Bill पर छिड़े महासंग्राम की। Waqf Bill में संशोधन को लेकर मोदी सरकार बुरी तरह से घिर गई है। देश के तमाम मुस्लिम संगठनों समेत पूरा विपक्ष शुरुआत से ही इस बिल का विरोध कर रहा है और अब JPC की बैठक में भी कुछ ऐसा ही नजारा दिखाई दे रहा है। 30 अगस्त को bjp सांसद जगदम्बिका पाल की अध्यक्षता में Waqf Bill पर JPC की दूसरी बैठक हुई और ये भी नाकामयाब ही रही। बैठक के दौरान सभी पक्षों में तीखी बहस हुई। वक्फ बोर्ड में प्रस्तावित संशोधनों को लेकर सरकार के इरादे पर सवाल उठाए गए। सुन्नी जमीयत उलेमा के प्रतिनिधि ने कहा कि उन्हें वक्फ में संशोधन मंजूर नहीं है। वक्फ मुसलमानों का मामला है और सरकार इसमें दखल देना चाह रही है। बैठक में दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के जेल में होने से लेकर जिन्ना, अफगानिस्तान और अखंड भारत तक का जिक्र हुआ। आम आदमी पार्टी ने एक बार फिर bjp पर मनमानी का आरोप लगाया, जिस पर bjp सांसद दिलीप सैकिया और आप सांसद Sanjay Singh आमने सामने दिखाई दिए। Sanjay Singh ने कहा कि bjp को लोकतंत्र से कोई मतलब नहीं है, वो सिर्फ सत्ता हथियाने में लगी है। आप सांसद ने आरोप लगाया कि दिल्ली में उपराज्यपाल चुनी हुई सरकार को कमजोर कर रहे हैं। उन्हें गिरफ्तार कर छह महीने जेल में रखा, लेकिन कुछ भी साबित नहीं कर पाए। दिल्ली के मुख्यमंत्री को बिना किसी सबूत के जेल में रखा हुआ है। तो इस दौरान एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी और bjp के नवनिर्वाचित सांसद और कोलकाता हाईकोर्ट के पूर्व जज अभिजीत गंगोपाध्याय के बीच भी तीखी बहस हुई। ओवैसी ने बिल के विरोध में एक और लिखित नोट JPC चेयरमैन जगदम्बिका पाल को सौंपा। इस बैठक में कई राज्यों के वक्फ बोर्ड भी शामिल हुए। वक्फ बोर्ड के सदस्यों ने कहा कि ये धर्म विशेष के अधिकार क्षेत्र का मामला है, ऐसे में सरकार को इसमें दखल नहीं देना चाहिए।
वहीं Indian Muslim for civil rights और राजस्थान बोर्ड ऑफ मुस्लिम वक्फ दोनों के प्रतिनिधि के रूप में एक वकील ने शिरकत की, जिस पर आपत्ति जताई गई। सत्तारूढ़ पार्टी ने वकील को दोबारा बोलने से रोक दिया, जिसके बाद बैठक में गहमा-गहमी का माहौल नजर आया। यहां तक कि इसके विरोध में विपक्ष ने थोड़ी देर के लिए बैठक से वॉकआउट भी कर दिया। वॉकआउट करने वाले सांसदों में कांग्रेस सांसद मोहम्मद जावेद और इमरान मसूद, शिवसेना यूबीटी सांसद अरविंद सावंत, आप सांसद Sanjay Singh, एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी, डीएमके सांसद के ए राजा, समाजवादी पार्टी के मोहिबुल्ला मोहम्मद का नाम शामिल है। इनके साथ अन्य विपक्षी सदस्य भी बैठक छोड़कर चले गए। हालांकि थोड़ी देर बाद फिर से ये बैठक में वापस आ गए। बैठक में Waqf Bill में कलेक्टर को दिए गए अधिकार को लेकर भी विपक्ष और bjp के सांसदों के बीच तीखी नोकझोंक हुई। विपक्ष का कहना है कि जिला कलेक्टर विवादों पर कैसे निर्णय ले सकते हैं, क्योंकि इससे हितों का टकराव होगा। कई विपक्षी सांसदों ने कहा कि bjp सरकार मनमानी कर रही है, लोकतांत्रिक प्रक्रिया और नियमों का पालन नहीं कर रही है। यहां तक कि विपक्ष के सांसदों पर व्यक्तिगत टिप्पणी भी कर रही है। दरअसल मोदी सरकार ने Waqf Bill उन्नीस सौ पंचानवे में लगभग 40 संशोधनों का प्रस्ताव दिया था, जिसमें कोई संपत्ति वक्फ संपत्ति है या सरकारी जमीन, इसकी जांच करने का अधिकार जिला कलेक्टर को देने की बात कही गई है। सरकार के प्रस्तावित विधेयक के मुताबिक वक्फ संपत्ति के रूप में पहचानी गई या घोषित की गई किसी भी सरकारी संपत्ति को वक्फ संपत्ति नहीं माना जाएगा। अगर कलेक्टर ये निर्धारित करता है कि संपत्ति सरकारी संपत्ति है तो वो रेवेन्यू रिकॉर्ड में आवश्यक सुधार करेगा और इस संबंध में राज्य सरकार को एक रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा। इसका मतलब है कि ऐसी किसी भी विवादित संपत्ति पर जब तक कलेक्टर की मुहर नहीं लग जाती है, तब तक उसे वक्फ संपत्ति के रूप में नहीं माना जाएगा। और विवाद की स्थिति में यह निर्धारण कलेक्टर करेगा, ना कि वक्फ ट्रिब्यूनल। जबकि इससे पहले तक वक्फ संपत्ति से जुड़े सारे फैसले, सारे अधिकार वक्फ बोर्ड के हाथ में थे। और अब इस प्रस्ताव के तहत कलेक्टर की भूमिका अहम हो जाती है, जिस पर विपक्ष कड़ी आपत्ति जता रहा है। विपक्षी सदस्यों ने वक्फ अधिनियम में उपयोगकर्ता वाला प्रावधान हटाने पर भी चिंता व्यक्त की है। उन्होंने तर्क दिया कि उत्तर प्रदेश में उपयोगकर्ता प्रावधान द्वारा वक्फ के तहत अधिसूचित एक लाख से अधिक संपत्तियों का स्वामित्व उक्त प्रावधान को हटाने के कारण अधर में लटक जाएगा और अतिक्रमण का रास्ता खुल सकता है। उपयोगकर्ता द्वारा वक्फ के साक्ष्य नियम को कानूनी रूप से मान्यता देने से वक्फ के रूप में लगातार उपयोग किए जाने वाले ऐतिहासिक स्थलों को संरक्षित किया जाएगा। सरकार के प्रस्तावित इस विधेयक में एक प्रस्ताव राज्य सरकार को प्रदेश के वक्फ बोर्डों में एक गैर मुस्लिम मुख्य कार्यकारी अधिकारी और कम से कम दो गैर मुस्लिम सदस्यों को नियुक्त करने की अनुमति देने का भी प्रस्ताव है, जिसे लेकर मुस्लिम संगठनों ने डीएमके समेत अन्य विपक्षी सांसदों ने विरोध किया है। उनका कहना है कि वक्फ पूरी तरह से मुस्लिम समुदाय का धार्मिक मामला है।
Indian Muslims for civil rights के अध्यक्ष मोहम्मद अदीब, जो पहले सांसद भी रह चुके हैं, उन्होंने सरकार पर मुसलमानों के धार्मिक मामलों में दखलंदाजी करने का आरोप लगाते हुए बिल को अपने आप में पूरी तरह से अवैध बताया। ये विवाद तब और बढ़ गया जब बैठक में शामिल एक अधिकारी के मुंह से गलती से आगा खानी समुदाय की जगह पर अफगानी समुदाय का शब्द निकल गया। इस पर विपक्षी सांसदों ने कटाक्ष भी किया। दरअसल JPC की बैठक में चर्चा के दौरान एक अधिकारी जब इस बिल के फायदे गिना रहे थे तो उनके मुंह से गलती से आगा खानी की बजाय अफगानी शब्द निकल गया, जिस पर तंज कसते हुए विपक्षी सांसदों ने यह पूछा कि यह बिल भारत के लिए है या अखंड भारत के लिए। बैठक में मुस्लिम समुदायों ने विपक्षी सांसदों ने सरकार के इस प्रस्ताव के सभी बिंदुओं को एक तरह से खारिज कर दिया है। सरकार को यह साफ कर दिया है कि उसे किसी समुदाय के धार्मिक मुद्दों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। इस तीखी बहस के बीच हालांकि कोई निर्णय नहीं लिया जा सका। विपक्ष ने कमेटी को बिल से जुड़े सभी हितधारकों के साथ व्यापक विचार विमर्श के लिए अखबारों में विज्ञापन देकर सुझाव आमंत्रित करने का भी सुझाव दिया। bjp सांसद जगदम्बिका पाल की अध्यक्षता वाली इस जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने करीब आठ घंटे तक चली इस बैठक में ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलेमा और Indian Muslims for civil rights IMCR, Uttar Pradesh Sunni Waqf board और राजस्थान मुस्लिम वक्फ बोर्ड के विचारों को सुना। इसके बावजूद किसी भी फैसले पर नहीं आ पाए। बैठक को 5-6 सितंबर के लिए दोबारा शेड्यूल किया गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।